आज हम लोग नाइन जनवरी को जो JEE mains का पेपर हुआ था इवनिंग में, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला सवाल जो है सर्कुलर motion का है। इसमें कहा गया spring mass system, mass has m and spring constant k and natural length L, rest in equilibrium on horizontal disc. The free end of the spring is fixed at the center of the disc. If the disc together with spring mass system rotates about its axis with an angular velocity omega such that k is very very greater than m omega square, the relative change in length of the spring is best given by the option. तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक डिस्क है, है ना, ये एक डिस्क है जिसका सेंटर ऐसे है, है ना। अच्छा, इसके सेंटर पर एक स्प्रिंग अटैच किया गया है कुछ इस तरह से, और यहाँ पर एक ब्लॉक है। ठीक। अब ये जो पूरा डिस्क है और स्प्रिंग मास सिस्टम है, ये रोटेट कर रहे हैं। ठीक, कह रहा है if the disc together with spring mass system rotates about its axis with an angular velocity omega, तो ये जो सिस्टम है इसके अबाउट ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है। तो मैं इस ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा। तो ऑब्वियसली चूंकि यहाँ पर डिस्क के रेस्पेक्ट में देखेंगे तो एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा इधर, जिसकी वजह से इसमें कुछ इलोंगेशन हो गया होगा। इलोंगेशन हो गया तो इसका लेंथ जो है वो L plus delta L suppose इतना हो गया है। तो ये जो स्प्रिंग है L plus delta L radius के सर्किल में घूम रहा होगा ये। तो इधर अंदर की तरफ स्प्रिंग फोर्स लगेगा K into elongation delta L, और इसकी वजह से इसको एक सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन मिलेगा omega square into R. R जो है यहाँ पर यानी कि radius L plus delta L के इक्वल है। तो इसका इक्वेशन ऑफ motion लिखेंगे K delta L is equal to mass into ये acceleration omega square L plus delta L, है ना। तो यहां से हम लोग डेल्टा एल का वैल्यू पहले निकालेंगे, तो आएगा डेल्टा एल अगर कॉमन लेंगे तो आएगा के, इधर m omega square delta L है, लेफ्ट हैंड साइड में लाएंगे तो k minus m omega square is equal to m omega square L, ये होगा। अब यहां से डेल्टा एल का वैल्यू देखेंगे तो आएगा m omega square L divided by k minus m omega square. इसमें ये वाला जो टर्म है वो k से बहुत छोटा है, जैसा कि यहां बताया गया है k is very very greater than m omega square, तो k के रिलेटिव में बहुत ही छोटा है तो इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं।
और निगलेक्ट करेंगे तो ये आएगा m omega square L divided by K, ठीक। तो यहाँ पर रिलेटिव चेंज इन लेंथ पूछा है, यानी कि फ्रैक्शनल चेंज इन लेंथ हमें पता करना है। चेंज इन लेंथ है डेल्टा एल और ओरिजिनल लेंथ था एल, तो डेल्टा एल बाई एल का वैल्यू आएगा m omega square by K, है ना, और यही हमें फाइंड करना था। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन है इसमें जो रिलेटिव चेंज है लेंथ का वो सही दिया गया, एम ओमेगा स्क्वायर के दिया गया, तो ये करेक्ट आंसर हो गया।